शाओमी की मी ए सीरीज है ना वो काफी ज़्यादा पॉपुलर है उसके कैमेरा एक्जेंट्रिक स्मार्टफोन के लिए और उनके एंड्राड वन प्रोग्राम के लिए भी और शाओमी ने अपना ग्लोबली मी ए 3 लॉंच कर दिया है और आपको जो इसका मी ए 3 है ना इस फोन के अदर आपको 6 इंच की HD रिजलेशन वाली डिस्प्ले देखने को मिलती है और ये एक Amolet डिस्पले है हाँ दोस्तो क्शाओमी ने इस बार Amolet डिस्प्ले तो दे दी लेकिन उसके अदर आपको रिजलेशन सिर्फ HD प्लस वाली देखने को मिलेगी और आगे के स से इसके अंदर आपको Gorilla Glass 5 का भी प्रोटेक्शन देखने को मिलेगा और इसका बैक साथ भी पूरी तरह से Glass Build के साथ में आने वाला है और उसके अंदर भी आपको Gorilla Glass 5 का इसके अंदर इसके अंदर एक छोटा सा नcost का बात है और उसके अंदर और वर्ल्ड के अंदर आने वाला यह सबसे पहला स्माटTON है जिसके अंदर फीचर के बारे में बात करेंगे जो है इसका कैमेरा इस फोन के अंदर आपको 48 मेगापिक्सल का प्रामेरी संसर देखने को मिलेगा जिसके अंदर आपको Sony IMX586 का कैमेरा संसर देखने को मिलेगा हाँ दोस्तों यह कुछ उसी तरह का कैमेरा है जिस तरह का आपको Redmi Note 7 Pro के अंदर पहले ही देखने को मिल चुका है पर इस बार आपको ट्रिपल रियर कैमेरा देखने को मिलेंगे क्योंकि जो दूसरा कैमेरा होगा न वह एट मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइल एंगल लेंस देखने को और जो थर्ड कैमेरा होगा वह दो मेगाप एक्सल का डेप संसिंग के लिए यूज किया जाएगा तो मी एक कैमेरा के मैंबले में भी थोड़ा सा अपग्रेड है और इसके फ्रंट कैमेरा में भी आपको एक अब्रिक देखने को मिलेगा क्योंकि इसके अंदर आपको 32 अब्रक शाओमी ने हमें 4000 इमेज की बड़ी बैटरी दी है तो यह वे काफी अच्छा अपग्रेड है और यहां तक कि दोस्तों यह फोन 18W के फास चार्जिंग को भी सपोट करता है लेकिन आपको इसके अंदर 10W का ही चैन्डर सा चार्जर देखने को मिलेगा और दोस्तो तो हो सकता है कि शाओमी इंडियन मॉडल के अंदर आपको पास चार्जर बॉक्स के अंदर ही प्रोवाइड कर दें शाओमी ऐसा करता है या नहीं यह तो आपको लॉंच के बाद ही पता चल पाएगा और इस फोन के अंदर बाकी के सारे आपको बेसिक फीचर सी देखने को मिलें जैसे कि बागी शाओमी के एम आए सीरिस के साथ ही इस यह भी एंडराट बन प्रोग्राम के साथ में आया गने वाला है इसके अंदर ही आपको यूजबर टाइप सी का पोड़ देखने को मिलेगा लेकिन इसके अंदर एक अच्छी बात है कि इसके अंदर आपको 3.5 अब एम एम का हेड़फोन जैग देखने को मिलेगा जो कि मी एक टू के अंदर मिसिंग था तो यह काफी बड़ा अपग्रेड है और दोस्तों इसी के साथ में आपको इस फोन के अंदर आया बलास्टर भी देखने को मिलने वाला है दोस्तों अगर देखा जाए तो मी यह काफी सारे ममलों में अच्छा खासा अपग्रेड है लेकिन सब कुछ बात आती है इसके प्रैजिंग के उपर क्योंकि जैसी स्पेसिफिकेशन के साथ में यह फोन आता है अगर इसकी प्रैजिंग 12 यह 13000 के असपास होती ही तो यह काफी अच्छा ओप्रशन देखने को मिल और यहां तक की रेडमी नोट 7 प्रो भी जिसके अंदर आपको स्नापड्राइगन का 675 का चिपसेट देखने को मिलता है तो उसी प्रैजिंग के अंदर सिक स्नापड्राइगन का 665 कौन लेने चाहेगा तो दोस्तों आप लोगों को में यह थरी के बारे में क्या लगता है